Hello everyone, welcome to my channel E one study point. तो फ्रेंड्स, यहाँ मैं sams dot co dot in की ऑफिशियल वेबसाइट पर लॉगिन कर चुका हूँ। तो फ्रेंड्स, यहाँ पे मैं आपको बताने जा रहा हूँ MPNHM के थ्रू जो 2850 बैकलॉग वैकेंट पोस्ट के लिए, सी एच ओ पोस्ट के लिए आपसे आवेदन मांगे गए थे, जिसकी लास्ट डेट 31 मई 2021 थी और आप लोगों ने आवेदन कर रखा है। उसके लिए अभी एक नोटिस जारी की गई, एक इन्फॉर्मेशन और आ गई उसके संबंध में, तो मैं उसके बारे में आपको बताना चाह जा बताने जा रहा हूँ। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर मैं एक चीज़ और कहना चाहूँगा, आप लोग चैनल पर आते हैं और वीडियो वॉच करके चले जाते हैं तो ऐसा लगता है जैसे आप लोगों को कोई इन्फॉर्मेशन उससे प्रोवाइड नहीं होती है। तो फ्रेंड्स, हमारे वीडियो को लाइक ज़रूर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। तो यहाँ पर आप देख रहे हैं रिक्रूटमेंट ऑफ 2850 backlog vacant post of community health officers under national health mission MP department of public health and family welfare government of Madhya Pradesh की तरफ से ये नोटिफिकेशन यहाँ पे जारी कर दी गई है। यहाँ पे अगले पेज पे जाने के लिए हम जो यहाँ पे दिया हुआ है एक, इस पर क्लिक करेंगे, details and online application form. तो यहाँ पे हम इस पर क्लिक करेंगे तो हम नेक्स्ट पेज पे पहुँच जाएंगे। नेक्स्ट पेज कुछ इस तरह से खुल के आएगा, आप यहाँ पे देख सकते हैं ऊपर दिया हुआ रिक्रूटमेंट ऑफ 2850 backlog vacant post of, same वही चीज़ दी है। यहाँ पे अप्लाई जो हुआ था उसकी लास्ट डेट थी अप्लाई करने की 31 मई 2021, वो दी है। इसी में हम नीचे स्क्रॉल करेंगे, यहाँ पे आप देख सकते हैं दिया हुआ announcement of provisional screening outcomes या application application status and seeking query observation. तो यहाँ पर आप देख रहे हैं, यहाँ पे एक चीज़ दी हुई है, यहाँ पे लिखा हुआ है application status and query observation. यहाँ से आप अपना आवेदन चेक कर सकते हैं कि हाँ, आपका आवेदन जो किया आपने उसमें कोई करेक्शन है या नहीं है और आप एलिजिबल हैं एग्ज़ाम के लिए या not eligible हैं। तो यहाँ पे आप जब आएंगे तो यहाँ पे क्लिक करने से पहले आप यहाँ एक नोट बॉक्स में नोटिफिकेशन दिया हुआ है, जो करेक्शन जो होगा वो होगा क्वेरी या जो भी आपकी करेक्शन ऑब्लिक क्वेरी आप यहाँ पे देख सकते हैं लिखा हुआ है। You can submit your request for correction oblique query from the link of, ये ये लिंक दी हुई यहाँ पे आप देख सकते हैं। यहाँ पे जो लिंक दी हुई है इस पे आप जाएंगे और करेक्शन करने की जो लास्ट या क्वेरी की जो लास्ट डेट है वो जून 8 2021 रखे हैं, 8 जून 2021 को तक, रात के ग्यारह बज के उनसठ मिनट तक हम लोग करेक्शन या क्वेरी कर सकते हैं, करेक्शन कर सकते हैं, क्वेरी कर सकते हैं। <clears throat> तो यहाँ पे आप जाएंगे इस पे, तो यहाँ पे जो ये लिंक दिया हुआ है application status and query observation, इस पर आप क्लिक करेंगे। तो वहाँ पे क्लिक करने के बाद आप उस लिंक पे क्लिक करने के बाद आप यहाँ पे पहुँचे नेक्स्ट पेज पे। यहाँ पे आप देख सकते हैं provisional screening outcomes with your application status for the position of certificate course in community health recruitment under national health mission MP। तो यहाँ पर आप आ गए हैं। इसके बाद यहाँ पे आप देख रहे हैं कुछ हेल्पलाइन नंबर्स दिए हुए हैं और एक ईमेल आईडी दी हुई है। यदि किसी करेक्शन में करने में या आप क्वेरी करनी है किसी प्रकार की, तो आप इन नंबर पे करेक्शन में यदि किसी प्रकार की प्रॉब्लम आ रही है या क्वेरी करनी है तो इन नंबर पे कॉल कर लीजिए और या, या इस ईमेल आईडी पे मेल करके आप क्वेरी कर सकते हैं। फिर आप लॉगिन करने के लिए यहाँ पे आपको दे दिया गया है, आप अपना एप्लीकेंट नंबर यहाँ आपको ज़रूरत पड़ेगी और आपके डेट ऑफ बर्थ की। तो आप एप्लीकेंट नंबर जो है आपका आवेदन पत्र पे दिया हुआ है आपके, और डेट ऑफ बर्थ आपकी यहाँ पे पड़ेगी। फिर आप नीचे यहाँ देख लीजिए, सबसे पहले ये बॉक्स में दिया हुआ है, in case you have any queries observation regarding screening outcomes and the status of your application, you can submit your request for correction query by और बिफोर जून आठ दो हज़ार इक्कीस ग्यारह बजकर उनसठ पी एम, यानी कि आठ जून दो हज़ार इक्कीस तक हम करेक्शन कर सकते हैं रात के ग्यारह बजकर उनसठ मिनट तक। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर आप अपना अप्लीके एप्लीकेशन नंबर या एप्लीकेंट आईडी जो है आपका आवेदन पत्र में दिया वो डालेंगे। यहाँ पे आप डेट ऑफ बर्थ डालेंगे अपनी। फिर आप इसके बाद आप यहाँ पे सबमिट पे क्लिक कर देंगे। सबमिट पे जब क्लिक करेंगे तो आपको अगला जो पेज खुल के आएगा उसमें आपकी सारी डिटेल्स आ जाएंगी ओपन होके। उसमें आपका नाम, पापा का नाम, ए टू जेड जो आपने आवेदन के समय किया था वो सारी चीज़ें एक बार फिर से खुल के ओपन होके आएंगी ब्लू कलर में, और उसमें जो करेक्शन होगा उसमें नीचे दिया हो, मतलब उसमें आपको दिखेगा। तो जब यहाँ पे लॉगिन करेंगे तो उसके बाद आपको सबसे पहले एक बॉक्स में लिख के आएगा कि आप एलिजिबल हैं, you are eligible और not eligible. यदि आप एलिजिबल हैं तो रीजन नहीं दिया होगा किसी प्रकार का, आपका फॉर्म सबमिट हो चुका है, आपका एडमिट कार्ड रिलीज कर दिया जाएगा जिनका जो एलिजिबल होंगे। और जो नॉट एलिजिबल कैंडिडेट्स हैं उनका जो है करेक्शन के लिए क्या रीज़न है, करेक्शन किस वजह से है या क्या क्वेरी लगी है, वो वहाँ पे रीज़न दिया होगा। आप रीज़न पढ़ के जो क्वेरी या करेक्शन हो आप अपने आवेदन में वहाँ से करना कर लीजिए। मतलब वहाँ से आप जब करेक्शन करके फिर से सबमिट कर देंगे तो आपका एडमिट कार्ड जो है वो रिलीज किया जाएगा।
यानी कि आप एलिजिबल हो जाएंगे एग्ज़ाम के लिए। तो इसके बाद आप ध्यान रखिएगा कि हाँ, आपकी जो करेक्शन की डेट है वो जून आठ दो हज़ार इक्कीस रात का ग्यारह बज के उनसठ मिनट तक ही है। इसके बाद किसी प्रकार का कोई करेक्शन नहीं होगा। तो फ्रेंड्स, आप लोग जितने भी कैंडिडेट्स हैं, आप लोगों ने जिस जिन जिन लोगों ने भी आवेदन किया है वो अपना अपना एप्लीकेशन मतलब चेक कर सकते हैं कि हाँ किसी प्रकार का कोई करेक्शन या नहीं है या नहीं है, और अगर है तो उसको जल्द से जल्द करेक्शन कर लें, ठीक। और यहाँ पे अपना आप देख ही रहे हैं, ये लॉगिन जो यहाँ से करेंगे आप तो आप, आपको एप्लीकेशन आईडी और डेट ऑफ बर्थ की ज़रूरत पड़ेगी। तो फ्रेंड्स, मैंने इस वीडियो में सारी इन्फॉर्मेशन आपको मेन मेन कवर कर दी है। तो आप लोग अपना अपना आवेदन पत्र चेक कर लें कि हाँ आप एलिजिबल है या नहीं है। अगर आप एलिजिबल नहीं हैं तो आपका एडमिट कार्ड रिलीज नहीं किया जाएगा, और यदि आप एलिजिबल हैं तो आपका एडमिट कार्ड रिलीज कर दिया जाएगा। तो फ्रेंड्स, वीडियो को लाइक करना और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।